नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक और NSDL payment bank के CSP point के बारे में। आप इसका CSP point कैसे ले सकते हैं, जब आप इसका CSP point लीजिएगा तो आपको इनके साथ क्या सर्विस देखने के लिए मिल जाएगा और आपको उसके ऊपर कितना कमीशन मिलेगा, तो आपको अभी पूरी जानकारी मिल जाएगी इस वीडियो में दोनों ही बैंक के बारे में। तो वीडियो के एंड तक बने रहे। चलिए जानते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की। जब आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का CSP point लीजिएगा और अपने कस्टमर का अकाउंट ओपन कीजिएगा बिना पैन कार्ड का। मान लीजिए आपके पास कोई कस्टमर आता है और आप उनका अकाउंट ओपन कर रहे हैं, उनके पास पैन कार्ड नहीं है, आप उनका अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इसके लिए आपको जो कमीशन मिलेगा 10 रुपये का। प्रत्येक अकाउंट ओपनिंग पे आपको 10 रुपये का कमीशन मिल जाएगा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के तरफ से। वही मान लीजिए आपके पास कोई कस्टमर आता है, उनके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड दोनों, यदि आप उनका अकाउंट ओपन कीजिएगा तो इसके लिए आपको कमीशन मिल जाएगा 20 रुपये का। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक आपको 20 रुपये कमीशन दे देगा। वही बात कर ले करेंट अकाउंट की, आपको इनके साथ करेंट अकाउंट की भी सर्विस मिल जाएगी। आप अपने कस्टमर का करेंट अकाउंट ओपन करके भी दे सकते हैं। इसके लिए आपको प्रत्येक अकाउंट ओपनिंग पे 50 रुपये का कमीशन बनेगा। आप जितना भी अपने कस्टमर का करेंट अकाउंट ओपन करके दीजिएगा, आपको प्रत्येक अकाउंट ओपनिंग पे 50 रुपये का कमीशन मिल जाएगा। चलिए आप बात करते हैं NSDL payment bank की। जब आप NSDL payment bank का CSP point लीजिएगा तो इसके साथ भी आपको अकाउंट ओपनिंग की सर्विस मिल जाएगी। यदि आप अकाउंट ओपन कीजिएगा बिना पैन कार्ड का, कोई कस्टमर आता है उनके पास पैन कार्ड नहीं है, आप उनका अकाउंट ओपन कर सकते हैं उनके आधार कार्ड के माध्यम से। इसके लिए आपको अकाउंट ओपनिंग पे 40 रुपये का कमीशन बनेगा। यदि आप पैन कार्ड के साथ उनका अकाउंट ओपन कीजिएगा, मान लीजिए आपके पास कोई कस्टमर आता है और उनके पास दोनों चीज़ें आधार कार्ड और पैन कार्ड, यदि आप उनका अकाउंट ओपन कीजिएगा तो इसके लिए आपको 45 रुपये का कमीशन बन जाएगा, अर्थात NSDL payment bank आपको 45 रुपये का कमीशन दे देगा। यदि आप यहाँ से करेंट अकाउंट ओपन करना चाहें तो आपको ये सर्विस भी मिल जाएगा। आप अपने कस्टमर का करेंट अकाउंट ओपन करके भी दे सकते हैं। NSDL payment bank की तरफ से आपको ये सर्विस भी देखने के लिए मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं इसके कैश डिपॉजिट की। जब आप अपने कस्टमर का अकाउंट ओपन कीजिएगा तो उनके अकाउंट में पैसा भी जमा कीजिएगा और निकालिएगा, तो इसके लिए आपको क्या सर्विस और क्या कमीशन बनेगा, चलिए जान लेते हैं। पहले बात करते हैं इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का। यदि आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के कस्टमर के अकाउंट नंबर या फिर मोबाइल नंबर के माध्यम से उनके अकाउंट में पैसा जमा कीजिएगा तो इसके लिए आपको कमीशन बन जाएगा 0.5% के हिसाब से। आप जितना भी पैसा जमा कीजिएगा आपका जो भी कमीशन बनेगा वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यदि आप उनके अकाउंट नंबर या फिर मोबाइल नंबर के माध्यम से पैसे निकालिएगा, आपको कमीशन बन जाएगा 0.5%। सेम कमीशन आपको देखने के लिए मिलेगा कैश डिपॉजिट और कैश विड्रॉल के ऊपर। वही बात कर ले NSDL payment bank की। यदि आप NSDL payment bank के कस्टमर के अकाउंट नंबर या फिर मोबाइल नंबर के माध्यम से पैसे जमा कीजिएगा उनके बैंक अकाउंट में, आपको मिल जाएगा 0.5% के हिसाब से आपको जो भी कमीशन बनेगा आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यदि आप इनके अकाउंट से पैसा निकालेगा वही अकाउंट नंबर के माध्यम से या फिर मोबाइल नंबर के माध्यम से, तो आपको कमीशन बनेगा सेम टू सेम 0.5% के हिसाब से। आपको लगभग सर्विस देखने के लिए सेम टू सेम देखने के लिए मिल जाएगा। दोनों में से किसी भी बैंक का यदि आप CSP पर लेना चाहें तो ले सकते हैं, आपको सेम सर्विस मिल जाएगी। अब चलिए बात कर लेते हैं इसके स्टेटमेंट की। यदि आप अपने कस्टमर का स्टेटमेंट निकाल के दीजिएगा आधार कार्ड के माध्यम से, तो फिर आपको कमीशन बनेगा दोनों बैंक की तरफ से 1-1 रुपये का। जैसे मान लीजिए कि आपके पास कोई कस्टमर आता है, उनका अकाउंट है बैंक ऑफ बड़ौदा में, तो आप उनके अकाउंट का भी स्टेटमेंट निकाल के दे सकते हैं। इसके लिए आपको बनेगा 1 रुपये का कमीशन दोनों बैंक की तरफ से। आप चलिए बात करते हैं इसके APS service के माध्यम से, अर्थात जब आप अपने कस्टमर के आधार कार्ड के माध्यम से पैसे निकालेगा तो फिर आपको क्या कमीशन और क्या सर्विस देखने के लिए मिल जाएगी, चलिए जान लेते हैं। लेकिन अभी जो आपको जानकारी या अभी करंट वाला हम बता रहे हैं, तो चलिए जान लेते हैं। आपको लगभग कुछ सेम ही देखने के लिए मिलेगा, 1-2 रुपये का इधर उधर अंतर हो सकता है। चलिए जान लेते हैं। यदि आप अपने कस्टमर के अकाउंट से पैसे निकालिएगा 0 रुपये से 100 के बीच में, तो आपको 1 रुपया भी कमीशन देखने के लिए नहीं मिलेगा दोनों बैंकों की तरफ से। यदि आप 100 से 500 के बीच में पैसे निकालिएगा आधार कार्ड के माध्यम से, तो फिर आपको कमीशन बन जाएगा 0.25 पैसा। आप जितना भी पैसा निकालिएगा तो आपको ये कमीशन मिलेगा इसके बीच में। यदि आप 500 से 1000 के बीच में पैसे निकालिएगा तो आपको 1 रुपया 10 पैसा का कमीशन बनेगा। यदि आप 1000 से 1500 के बीच में पैसे निकाल रहे हैं तो फिर आपको 2 रुपया कमीशन बन। यदि आप 1500 से 2000 के बीच में पैसे निकाल रहे हैं तो आपको 3 रुपया कमीशन बनेगा। यदि आप 2000 से 2500 के बीच में पैसे निकाल रहे हैं तो आपको 5 रुपया कमीशन बनेगा। यदि आप 2500 से 3000 के बीच में पैसे निकाल रहे हैं या फिर 3000 तक, तो आपको 7 रुपया कमीशन बनेगा। यदि आप 3000 से 10,000 के बीच में पैसे निकलेगा तो आपको 10 रुपये कमीशन बनेगा। तो आपको इस प्रकार का कमीशन देखने के लिए मिलेगा दोनों ही बैंकों के तरफ से। ये कमीशन कभी कभी घट बढ़ होती रहती है और सीजन दर सीजन आने वाले समय में ये बढ़ भी सकता है और कुछ घट भी सकता है। तो आपको जो भी देखने के लिए मिलेगा अपडेट हम बता देंगे। आप चलिए बात करते हैं इसके और भी सर्विस के बारे में। इनके साथ आपको और भी कई प्रकार की सर्विस देखने के लिए मिल जाएगा। आपको इनके साथ लोन की सर्विस तो नहीं मिलेगी, दोनों पेमेंट बैंक की तरफ से आपको लोन प्रोवाइड करने की सर्विस नहीं मिलेगी। और कई कई बैंक होती है जो कि लोन प्रोवाइड करती है अपने कस्टमर को, आपको वो सर्विस मिलती है, लेकिन इन दोनों बैंकों की तरफ से आपको लोन की सर्विस नहीं मिलेगी। वहीं बात कर ले इंश्योरेंस की, तो आपको दोनों बैंकों की तरफ से इंश्योरेंस की सर्विस मिल जाएगी। यहाँ से आप अपने कस्टमर का कार इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस और भी कई प्रकार की इंश्योरेंस होती है जो करके दे सकते हैं। उनके साथ आपको अटल पेंशन योजना, आपको दोनों बैंकों की तरफ से अटल पेंशन योजना, अर्थात आप अपने कस्टमर का अटल पेंशन योजना करके भी दे सकते हैं। वहीं आपको दोनों के बैंकों के साथ यूटिलिटी बिल पेमेंट, आप अपने कस्टमर का यूटिलिटी बिल पेमेंट करके भी दे सकते हैं।
उसके बाद आपको और भी इनके साथ अनेकों प्रकार की सर्विस देखने के लिए मिलेगा, जिसका के साथ आपको अच्छा खासा कमीशन भी देखने के लिए मिलेगा। और आपको इनके साथ सबसे अच्छी चीज़ जो मिलेगी वो कस्टमर सपोर्ट की सर्विस। आपको दोनों के साथ बेहतरीन कस्टमर सपोर्ट की सर्विस देखने के लिए मिलेगा। मान लीजिए आपके साथ किसी सर्विस को यूज करने में कोई प्रॉब्लम आ जाए, कोई समस्या आ जाए, आप अपने कस्टमर का हेल्प करके उनका सोल्यूशन पा सकते हैं। आपको दोनों बैंकों की तरफ से कस्टमर सपोर्ट की बेहतरीन सर्विस देखने के लिए मिलेगा। आप बात करें आप इसका CSP point कैसे ले सकते हैं, तो सबसे पहले बात करते हैं इंडिया पोस्ट पेमेंट में कि आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का CSP point अपने नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस से जाकर के परचेस कर सकते हैं। आपको कुछ फॉलोअप करना होगा, तो इसके ऊपर हम पहले से एक डिटेल पूर्वक वीडियो बना चुके हैं, तो आप चाहे तो उस वीडियो को जाकर के देख सकते हैं। उसका लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देंगे। बात कर ले NSDL payment bank की, तो आप NSDL payment bank का CSP point मेरे थ्रू ले सकते हैं। हम आपको NSDL payment bank का CSP point provide कर देंगे। मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएगा। आप डायरेक्ट व्हाट्सएप करके NSDL payment bank का CSP point ले सकते हैं। यदि आप NSDL payment bank का CSP point लेना चाहें और आप इच्छुक हैं तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी आप इसका CSP point ले सकते हैं।